हलो गाइज वेलकम यह अगें तो दिस यूट्यूब चैनल आई होप कि आपको हमारे वीडियो अच्छे लग रहे होंगे चलिए आते हैं आज की टॉपिक पर तो इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन्थ बायलोजी का दूसरा चैप्टर जो है टीशू और आप आप बारी है तीसरे टाइप आप आप ओपड़ने की जो गी है मस्कूलर टीशू आपको यादि होगा कि एन्वल्टीशू चार टैप का है इपिथीलियल कनेक्टिव मस्कूलर और नौवस तो इस पीथीलियल टीशू उनने पढ़ लिया उसका सारा टाइप अगरे काम यह है कि वह क्याचिस में हल्प परते हैं वे हल्प इन वे हल्प करते हैं इन बॉड़ी मूवमेंट्स हमारे बॉड़ी के डिफरेंट पार्ट्स जो मूव कर पाते हैं विकॉल में मसल्स अटैज्ट है मारे बॉड़ी के मूवमें में हल्प रगता है यह इस कस्प से में इंकाम है अचा मसल्स के जो सिल्स है जिन उनको हम एक तर्म बोलते हैं सिल्स आफ मस्क्यूलर टीश्यू आर नोन एज मसल फाइबर्स यानी मसल टीशू जो है जिन सिल्स बनने होते आहां मसल्स यूब्लमिंट कर पाता है वह काफीña ही फ्रेक्सिल होता है तो उसमें इतनी मसल्स काहां से आती लिए इतनी flexibility इसलिए आती है क्योंकि muscle fiber जो है वह special type of protein से बना है जिसको हम लोग बोलते हैं contractile तो contractile protein से बना है यह contractile protein in muscle fibers को क्या देता है तो flexibility देता है यानि कि muscle fibers है वह highly flexible होता है इसलिए उसमें movement हो पाता है और उनको flexibility कौन प्रोवाइड करता है तो contractile protein प्रोवाइड करता है जिससे मिलके muscle fiber यानि muscle के cells बने है तो overall यह muscular tissue का एक general overview हो गया कि क्या है muscular tissue उसका काम क्या है उसके cell किस जिससे बने हैं क्या नाम है उसके cell का तो अब बारिये इसके भी फिर further types को पढ़ने के muscular tissue के भी types होते हैं यह तो हमको बोल दिया गया कि कोई भी muscular tissue होगा तो भाई वो हमारे body के movement में help करेंगा लेकिन movement जो होता है वो भी अलग अलग tight का होता है हमारे body में होने वाला movement है जैसे कुछ movement है जो हमारे control में है यानि कि उसको हम willingly start भी कर सकते हैं और stop भी कर सकते हैं जैसे हमारे हाथ-pair का movement है बहुत सारी movement चलना फिरना कुदना दोड़ना यह सारे ऐसे movement है जिसको हम जब चाहे start और stop कर सकते हैं वह हमारे conscious control में हैं वह हमारे control में हम voluntarily उसको काम कर सकते हैं जबकि कुछ movement ऐसा है body का जो as a movement होता तो है वह body में लेकिन वह हमारे control में नहीं है मतलब वह as a movement हो रहा है body में लेकिन वह हम उसको start और stop नहीं कर रहे हैं वह खुद से हो रहे हैं जैसे कि wind pipe है हमारे पास body के अंदर या जिसको मों ट्रैकिया बोलते हैं उसमें जो air जाता है उसका movement food pipe में आगे control में नहीं है मैं तो जो मोथम्या हमारे control में है जिसको किस्टार्ट और смож working के मुवमेंट को बोलते हैं voluntary movement और जो हमारे control में नहीं है उसको हम start यह stop नहीं कर सकते उस तरह के मुवमेंट को बोलते हैं involuntary movement तो वह voluntary moment में help कर रहा है इसके basis पर muscles है तो जो muscles voluntary movement को help करेगा उस muscle का नाम क्या होगा voluntary muscular tissue voluntary muscular tissue जो involuntary movement में help करेगा वो involuntary muscular tissue involuntary muscular muscular tissue और एक तीसरा specialized टाइप है कार्डियक tissue यह भी involuntary muscular tissue की तरह ही एक उस तरह की movement को help कर रहा है जो हमारे control में नहीं है यानि कि involuntary movement को जो कि कैसा movement तो हमारे heart का movement हमारा heart जो continuous contract और relax कर रहा है लगातार काम कर रहा है हमारे बर्द से लेके डेक तक वह तो continuous को काम करते ही रहना है तो वह हाट का movement है उस movement को भी हम control नहीं कर सकते ना start करते ना stop करते हैं खुद से autonomous काम करते हैं तो वह भी involuntary है लेकिन वह एक तीसरे टाइप का अलग special type of muscle से बना है जिसको बोलते है काडियक मुसल या काडियक टिशू यह वाला टिशू इस वाले टिशू से डिफरेंट है अपने structure में नहीं तो यह भी involuntary के अंदर रहता क्योंकि कि इन्वलेंटरी भी तो वही मसल है जो हमारी involuntary movements को है करता है लेकिन involuntary movements को जो control करने वाले जो involuntary muscles है उनका और कुछ-कुछ features है जब कि cardiac muscle है उसका एक altogether different feature तो तीन तरह के muscular tissue हो गया voluntary muscular tissue involuntary muscular tissue और cardiac muscular tissue को voluntary muscular tissue को voluntary muscular tissue इस लिए गया है because वो कैसे मुम्में में help कर रहा है तो voluntary movement में help कर रहा है यानि उस movement में help कर रहा है जो हमारे control में है जिसको हम जब चाहे start और stop दोनों कर सकते हैं जबकि involuntary movement उस तरह के movement को help कर रहा है ऐसा muscle है जो कि involuntary movement में help करता है मतलब कि जो हमारे control में नहीं है इसको हम start या stop नहीं कर सकते है जैसे कि बता ही दिया गया था कि ब्लड वसके में ब्लड की पासिंग है और कागी एक मसल जो है वो भी इन वॉलेंटरी मून में हल्प कर रहा है लेकिन कहीं के नहीं एक खासी जगह के हाट के उसका अपना एक स्पेशलाइज डिजाइन इनकों को एक एक करके फिर फर्दर आगे भढ़नाने हैं कि सबसे पहले बात वो ऑन फिस bak mal apples टिशू है यह जो वॉलेंट्री मस्कृलीज है इसी का एक और दूसरा नाम क्या है भेभा इसपी इसकेलीटल टीशु या इसकेलीटल मस्कूलर टीशु है और नाम के पीछे बज़ा तो स्केलेटर टीशु इसलिए नाम है विकॉज यह मस्कूलर टीशु का एक तीसरा नाम भी है जो बहुत इंपर्टेंट नाम है तो स्ट्राइटेड टीशु बोले यह बस इस्ट्राइटेड टीशु बोले कि इस में ओल टीशु इस्ट्राइटेड टीशु को बोलते हैं यहाँ है जूकि इस मतलब क्या है इस पैटर्ण में इस पैटर्ण में यह है कि यह डार्क रिजन फिर लाइट रिजन फिर आपको डार्क रिजन तो लाइट डार्क लाइट डार्क का ऐसा अल्टरनेट पैटर्ण को बोलते हैं स्ट्रायेशन्स हैं स्ट्रेक्टूरल डिजाइन में मिलता है इसम्लेश को बोते हैं स्ट्रायेशन्स के स्ट्राये रहए फैस्ट्रों में किता है से ये चलीनुक्ट आज है वाध करत इतंगे बहुत कि इन में बहुत सारे नूक्लिय ゃी है यानि कि यह कैसे हैं मल्टी नूप्लियेटेड है यह भी इनका एक इंपोर्टेंट फिचर लेकिन अनब्रांच कोई ब्रांच नहीं ना इसके स्ट्रॉक्चर में अनब्रांच सिलिंड्रिकल एंड इस्ट्राइशन से इसका नाम हो गया स्ट्राइट टिशू लिम्स से हेलब करता है वॉयनरणटरि मुव्मेंट कराता है लें वॉलनर्टरि मस्कूलर टिशू थे वाघसромIt अब आता है no va2 दंबर टूतों जो हैई र्यनिकि हमारा है इनफोहलन्ट्री मस्कूलर टिशू जो है या इन व alerts टिशू जो इसका इन्वालिंटरी मुवम्में में हिल्प करता है जो हमारे कंट्रोल में नहीं है जिसको हम स्टार्ट या स्टॉप नहीं करते हैं बट वह ऐसे मुवमें बॉडी में होता है और इसी का एक और नाम क्या है पलब है स्मूथ मंसकूलर टीशू स्मीं कोई रइबोजम ऐटेश्मेंट में मतने इसका नाम हो चक्णिदा है ऐसे तीसरा नाम किया है तो अन इस ट्रायटिड अनिस्ट्रायटिड टिशू यह एसमें टिश्चू की तरह ऐसा कोई wild लाइट डार बैंड ऑफफ नहीं है वैसा को इस ट्रायचू है नहीं तो नहीं इस ट्रायचन इसलिए इनषट्रायट्ड बरफ बल्कुल चिकना है दिखने में तो यानि कि फूड पाइप में यह विंड पाइप ट्रैकी तो ऐसा जगह का मोधिन हमारे कंट्रोल में नहीं बढ़ वह एसे मूवमेंट होता है तो भीकॉस आफ इन्वल्णून्टरी मॉसल होता है यह जो है इसमें कोई वैसा स्ट्राइशंस नहीं है स्ट्राइट इसके जो सेल्स है वो कैसा है स्पिंडल शेप लेकिन वो जो हमारा स्ट्राइट टिशू तो कैसा था सिलिद्रीकल था अब आते हैं तीसरे और आखरी टाइप ओफ मस्कूलर टिशू पर जो की कौन है काडियक मस्कूलर टिशू या फिर काडियक टिशू हमारे किस पार्ट को बनाए हुए है हाट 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 जिस इससे स्पेशल टाइप ओफ मसल से बना है वो है काडियक मसल पेवी काडियम बोरते हैं उसको और हाट का काम हमको पता ही है वो भी involuntary मुवमेंट करता है कैसा कि continuous blood pump करता है continuous जो है कॉंस्ट्रिक करता है रिलेक्स करता है सब्सक्राइब में निया इसा नहीं कि हम अभी काम करना स्टार्ट करो बने लेकिन हमारा हाट पेर का मुमेंट तो हम चाहें स्टार्ट तरस आव कर सकते हैं लेकिन यह उस involuntary muscles are different जोकि इसका structure different structure वाइज थोड़ा-थोड़ा striated muscular tissue के तरह कि इसमें भी कुछ हद तक striations मिलते हैं वैसा एक्दम prominent striations नहीं कुछ हद तक striations इसमें भी है लेकिन यह uni-nucleated और जो striated muscular tissue था वो multi-nucleated हमने पड़ा है दूसरी बात वो अंड ब्रांज्ड था लेकिन यह कैसा है तो ब्रांज्ड होता है NCRT book में आप इसका diagram में देखेंगे तो ब्रांज्ड है तो तीनों ही तरह के जो muscular tissue है उसका अपना अपना structural design है अपना अपना काम है लेकिन overall कोई भी अगर muscle muscular tissue है तो काम क्या है तो movement में help करना अब कैसा movement उसी के बैसे पर यह टाइप प्रेस्क्राइब किये गया और movement इसलिए possible अलुप आता है वह हाइली फ्लेक्जिबल है और यह इतने हाइली फ्लेक्जिबल क्यों है क्योंकि वह जो इसके सेल्स हैं जिनका नाम क्या बताया गया muscle fibers वह बने है specialized protein उसके अंदर है वही प्रोटीन उसको flexibility देता है इस प्रोटीन का नाम है contractile protein तो यही overall बात थी muscular tissue की I hope कि आपको यह वीडियो समझ में आया होगा तो इसको एक बार फिर से आप स्टार्टिंग से इंटर बिना script की वह देखेएगा सारी बात क्लियर हो जाएगी कोई खास ऐसा बहुत complex चीज नहीं है घर पर रहे है सुरक्षित रहे है पढ़ते रहे है जाने बात